नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम Cpct Exam january 2024 के लिए कंप्यूटर के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा Cpct Exam january 2024 के लिए पार्ट नंबर 13 है। इस वीडियो में हम Cpct Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी Cpct Exam में पूछे जा चुके हैं। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिलते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें, क्योंकि पेपर में एक क्वेश्चन से संबंधित कई प्रकार के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, निम्न में से कौन सी इंपैक्ट प्रिंटरों की एक विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी इंपैक्ट प्रिंटरों की एक विशेषता नहीं है? पहला क्वेश्चन हमसे प्रिंटर से संबंधित पूछा गया है। प्रिंटर से संबंधित, प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर की दो कैटेगरी होती हैं, एक होते हैं इंपैक्ट प्रिंटर, एक होते हैं non impact printer. Impact printer और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, प्रिंटर की दो कैटेगरी होती हैं। इंपैक्ट प्रिंटर वह प्रिंटर होते हैं जो प्रिंटिंग करते समय साउंड अधिक करते हैं, आवाज अधिक करते हैं, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय साउंड कम करते हैं, कम आवाज करते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है वह लो क्वालिटी होती है, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की क्वालिटी हाई होती है। मतलब इंपैक्ट प्रिंटर अच्छा आउटपुट नहीं देते हैं, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर अच्छा आउटपुट देते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर की स्पीड स्लो होती है, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की स्पीड फास्ट होती है। हमें यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन सी इंपैक्ट प्रिंटरों की एक विशेषता नहीं है। हमसे क्या पूछा गया है? निम्न में से कौन सी इंपैक्ट प्रिंटरों की एक विशेषता नहीं है। इंपैक्ट प्रिंटरों की विशेषता क्या होती है? साउंड अधिक करते हैं, क्वालिटी लो क्वालिटी होती है, स्लो स्पीड में वर्क करते हैं। अब हम यहां पर अपने ऑप्शन को चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर ए क्या है? Reliable printers and inexpensive. Reliable printer and inexpensive मतलब विश्वसनीय है और सस्ता है, विश्वसनीय है और सस्ता है, यह तो सही है। ऑप्शन नंबर बी क्या है? ये शोर नहीं करते हैं, ये शोर नहीं करते हैं, यही हमारा आंसर होगा। इंपैक्ट प्रिंटर तो शोर करते हैं, इंपैक्ट प्रिंटर की यह विशेषता नहीं है, यह विशेषता तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर शोर नहीं करते हैं, जबकि इंपैक्ट प्रिंटर शोर करते हैं। यही हमारा आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी में क्या दिया गया? कागज पर लगातार प्रिंट करते हैं, तो यह भी सही है। इंपैक्ट प्रिंटर में पेपर का पूरा एक रोल लगा होता है, जितना प्रिंट आउट निकलता है उतने पेपर को कट कर लिया जाता है, मतलब इंपैक्ट प्रिंटर में कंटिन्यूअस पेपर का यूज किया जाता है, यह भी सही है। ऑप्शन नंबर डी क्या है? प्रिंट आउट की लागत सस्ती है, यह भी सही है। इंपैक्ट प्रिंटर से जो प्रिंट आउट निकलता है वह सस्ता होता है, मतलब आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ये शोर नहीं करते हैं, जबकि इंपैक्ट प्रिंटर तो शोर अधिक करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई द्विआधारी संख्याओं 101 और 11 को जोड़ने का परिणाम क्या होगा? दी गई द्विआधारी संख्याओं मतलब बाइनरी संख्याओं को जोड़ने पर हमें क्या रिजल्ट मिलेगा, यह हमें यहां पर बताना है। यह क्वेश्चन बाइनरी एडिशन से पूछा गया है। बाइनरी एडिशन से यहां पर हमें दो बाइनरी नंबर दिए गए हैं और इनको जोड़कर हमें इनका आंसर बताना है। बाइनरी नंबर क्या होते हैं? बाइनरी नंबर होते हैं जीरो वन, जो कि कंप्यूटर में यूज किए जाते हैं। कंप्यूटर सिस्टम सभी प्रकार के वर्क बाइनरी नंबर के द्वारा ही करता है। अब सीपीसीटी के पेपर में कंप्यूटर नंबर सिस्टम से, बाइनरी एडिशन से, बाइनरी सब्ट्रैक्शन से, बाइनरी मल्टीप्लिकेशन से और कॉम्प्लीमेंट टॉपिक से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहां पर जो हमें क्वेश्चन दिया गया है इसमें हमें दो बाइनरी नंबर दिए गए हैं। बाइनरी नंबर हमने कैसे पहचाना? इसके बेस से। बाइनरी नंबर का बेस होता है टू और बाइनरी नंबर केवल जीरो और वन होते हैं। हमें दो बाइनरी नंबर दिए गए हैं, हमें दोनों को जोड़कर इसका रिजल्ट बताना है क्या होगा। बाइनरी नंबर को जोड़ना बहुत ही आसान होता है, आपको केवल बाइनरी एडिशन के रूल्स पता होने चाहिए। तो पहले हम बाइनरी एडिशन के रूल्स समझेंगे, उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जो बाइनरी एडिशन है इसके चार नियम होते हैं। पहला नियम होता है जब हम जीरो में जीरो ऐड करेंगे तो जीरो आउटपुट मिलेगा, जब हम जीरो में वन ऐड करेंगे तो वन आउटपुट मिलेगा, जब हम वन में जीरो ऐड करेंगे तो भी वन आउटपुट मिलेगा। यह तीन नियम तो बेसिक हैं, सरल हैं। जीरो में जीरो ऐड करेंगे तो जीरो मिलेगा, जीरो में वन ऐड करेंगे तो वन मिलेगा, वन में जीरो ऐड करेंगे तो भी वन मिलेगा। लेकिन जब हम वन में वन ऐड करेंगे तो आंसर हमें जीरो मिलेगा और एक कैरी प्राप्त होगी, कैरी, कैरी जिसे हम आगे वाले नंबर पर ट्रांसफर कर देंगे। चौथा नियम आपको ध्यान से समझना है, जब हम वन और वन ऐड करेंगे तो रिजल्ट क्या मिलेगा हमें? जीरो, और एक क्या भी मिलेगी? कैरी, जो कि हम आगे वाले नंबर पर ट्रांसफर कर देंगे। वन प्लस वन जीरो क्यों मिल रहा और एक कैरी क्यों मिल रही, इसको समझते हैं। जब आप नॉर्मल डेसिमल नंबर को, जब आप नॉर्मल डेसिमल नंबर को ऐड करते हो, वन प्लस वन तो कितना होता है? टू होता है, टू होता है। और बाइनरी में टू को लिखा जाता है इस प्रकार से, बाइनरी में टू को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो आंसर हो गया जीरो, और जो वन बचा इसको हम कैरी के रूप में आगे भेज देते हैं। वन प्लस वन टू होता है डेसिमल नंबर में, और टू को बाइनरी में लिखा जाता है वन जीरो, तो जीरो हो जाता है आंसर और वन हो जाती है हमारी कैरी। तो यह है बाइनरी एडिशन को करने के चार नियम हैं। इन नियम के आधार पर आप कोई भी बाइनरी नंबर को ऐड कर सकते हो। अब हम अपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया? वन जीरो वन, इसमें ऐड करना है किसको? वन वन को। हम इसको ऐड कर देंगे। सबसे पहले हमें वन और वन को ऐड करना है, तो वन और वन ऐड करने पे रिजल्ट क्या आएगा? जीरो आएगा, और एक कैरी भी आएगी, तो कैरी हमने आगे वाले नंबर पर भेज दी। अब इस कैरी के वन को पहले हम जीरो में ऐड करते हैं, तो वन और जीरो कितना होगा? वन और जीरो हो जाएगा वन, तो यहां पर हो गया वन। अब इस वन को नीचे वाले वन से ऐड करेंगे तो वन और वन कितना होगा? जीरो होगा, और एक कैरी यहां पर आ जाएगी। अब जो वन पहले से है वो और ये कैरी का वन, जब दो वन जुड़ेंगे तो आंसर क्या आएगा? जीरो, और एक और कैरी आगे आएगी, इस कैरी को हम यहां पर लिख देंगे। यह हमारा आंसर आ गया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आप देख सकते हैं बाइनरी एडिशन को परफॉर्म करना कितना आसान होता है। हम इसको एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक नंबर है वन वन जीरो, इसमें हमें ऐड करना है जीरो वन वन को, तो हम ऐड कैसे करेंगे? जीरो प्लस वन क्या होगा? जीरो प्लस वन वन होगा। अब वन और वन ऐड करना तो क्या होगा? जीरो होगा, और एक कैरी भी आ जाएगी। इस कैरी के वन को ऊपर वाले वन से जोड़ेंगे तो वन और वन कितना हो जाएगा? जीरो, एक कैरी आगे आ जाएगी। जीरो को नीचे वाले जीरो से जोड़ेंगे तो जीरो, और कैरी के वन को यहां लिख देंगे। यह हमारा दूसरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो इस प्रकार से आप कोई भी बाइनरी एडिशन को परफॉर्म कर सकते हैं, केवल आपको यह चार नियम याद रखने हैं। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। हमें जो बाइनरी नंबर दिए गए थे उनको जोड़ने पर हमें आंसर प्राप्त हुआ वन जीरो जीरो जीरो। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की स्टोरेज डिवाइस के संदर्भ में एसएसडी का पूर्ण रूप क्या है? कंप्यूटर की स्टोरेज डिवाइस के संदर्भ में एसएसडी का पूर्ण रूप क्या है? हमसे एसएसडी का फुल फॉर्म पूछा गया है। एसएसडी जो कि एक स्टोरेज डिवाइस है, जो कि हमारे कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी का टाइप है। सेकेंडरी मेमोरी एसएसडी एक सेकेंडरी मेमोरी का टाइप है जो कि फ्लैश मेमोरी के अंतर्गत आती है। फ्लैश मेमोरी एसएसडी एक सेकेंडरी मेमोरी का टाइप है जो कि एक फ्लैश मेमोरी होती है जो कि फास्ट स्पीड में डेटा को प्रोसेस करती है और एसएसडी का फुल फॉर्म होता है solid state drive. Solid state drive SSD का फुल फॉर्म होता है जो कि एक सेकेंडरी मेमोरी है, फ्लैश मेमोरी का टाइप है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A solid state drive. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक हैकिंग या धोखे को संदर्भित करता है जो सुरक्षा उपायों को दरकिनार करने के इरादे से किसी अन्य व्यक्ति का अनुकरण मतलब की नकल करता है। ब्लैंक हैकिंग या धोखे को संदर्भित करता है जो सुरक्षा उपायों को दरकिनार करने के इरादे से किसी अन्य व्यक्ति का अनुकरण या नकल करता है। यह क्वेश्चन साइबर सिक्योरिटी से या इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से पूछा गया है। साइबर सिक्योरिटी या इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से यह क्वेश्चन लिया गया है। हमसे पूछा गया है ब्लैंक हैकिंग या धोखे को रिफर करता है, संदर्भित करता मतलब रिफर करता, जो सुरक्षा उपायों को दरकिनार करने के इरादे से किसी अन्य व्यक्ति का अनुकरण या नकल करता है। मतलब जो साइबर क्राइम होते हैं, साइबर क्राइम में यदि कोई अटैकर, कोई हैकर किसी अदर यूजर की पहचान का यूज करके कोई क्राइम करता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है स्पूफ। स्पूफ या स्पूफिंग एक साइबर क्राइम है, साइबर अटैक है, जिसमें अटैकर या हैकर किसी अदर पर्सन की आइडेंटिटी का यूज करता है और साइबर क्राइम करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए स्पूफ। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक एक छोटा सा प्रोग्राम है जो ऑपरेटिंग सिस्टम को खोजने के लिए कंप्यूटर के बूट होने पर शुरू होता है। ब्लैंक एक छोटा सा प्रोग्राम है जो ऑपरेटिंग सिस्टम को खोजने के लिए कंप्यूटर के बूट होने पर शुरू होता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्लैंक एक छोटा सा प्रोग्राम है, मतलब छोटा सा सॉफ्टवेयर है जो ऑपरेटिंग सिस्टम को खोजने के लिए कंप्यूटर के बूट होने पर शुरू होता है। कंप्यूटर के बूट होने पर मतलब कंप्यूटर के ऑन होने पर। कंप्यूटर को ऑन करने का मतलब होता है कंप्यूटर को बूट करना। कंप्यूटर को ऑन करना ही कहलाता है कंप्यूटर को बूट करना। जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो एक बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट होती है। बूटिंग प्रोसेस में क्या होता है? बूटिंग प्रोसेस के दौरान ऑपरेटिंग सिस्टम को सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में लोड किया जाता है। बूटिंग प्रोसेस में ऑपरेटिंग सिस्टम को सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में लोड किया जाता है। यदि हमारे कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो हमारा कंप्यूटर बूट नहीं हो सकता है। हमसे पूछा गया है एक छोटा सा प्रोग्राम जो ऑपरेटिंग सिस्टम को खोजने के लिए कंप्यूटर के बूट होने पर शुरू होता है, वह कहलाता है एमबीआर। एमबीआर मतलब मास्टर बूट रिकॉर्ड। एमबीआर या मास्टर बूट रिकॉर्ड किसी ड्राइव का, किसी डिस्क का फर्स्ट सेक्टर होता है, फर्स्ट सेक्टर होता है जो कि बूटिंग प्रोसेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है और यह ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करने के लिए वर्क करता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, एमबीआर या मास्टर बूट रिकॉर्ड किसी हार्ड डिस्क का, किसी ड्राइव का फर्स्ट सेक्टर होता है जो कि बूटिंग प्रोसेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है और जैसे ही कंप्यूटर बूट होता है तो एमबीआर ऑपरेटिंग सिस्टम को फाइंड करता है और प्राइमरी मेमोरी में लोड करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, सीमोस का फुल फॉर्म क्या होता है? सीमोस का फुल फॉर्म, सीमोस हमारे कंप्यूटर की बैटरी होती है, सेल होता है जो कि डेट और टाइम को कंट्रोल करता है। सीमोस का फुल फॉर्म होता है complementary metal oxide semiconductor, complementary metal oxide semiconductor. इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एमबीआर। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेम्स गॉसलिंग को आमतौर पर ब्लैंक प्रोग्रामिंग भाषा के संस्थापक या निर्माता के रूप में जाना जाता है। जेम्स गॉसलिंग को आमतौर पर ब्लैंक प्रोग्रामिंग भाषा के संस्थापक या निर्माता के रूप में जाना जाता है। हमें यहाँ पर चार प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है इनमें से किस लैंग्वेज को जेम्स गॉसलिंग के द्वारा बनाया गया है। जेम्स गॉसलिंग के द्वारा बनाया गया है जावा लैंग्वेज को। जावा जावा एक हाई लेवल लैंग्वेज है जो कि जेम्स गॉसलिंग के द्वारा बनाई गई है, जो कि सन माइक्रो सिस्टम कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया है। जावा को सन माइक्रो सिस्टम कंपनी ने डेवलप किया है, जिसमें जेम्स गॉसलिंग भी थे। जेम्स गॉसलिंग के द्वारा जावा का इन्वेंशन किया गया, जो कि सन माइक्रो सिस्टम कंपनी में वर्क करते थे। तो जावा का इन्वेंशन या जावा का आविष्कार जेम्स गॉसलिंग के द्वारा किया गया, जो कि सन माइक्रो सिस्टम कंपनी के पार्ट हैं, और जावा को उन्नीस सौ पंचानवे में बनाया गया था। जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है, जो कि गेम्स बनाने के लिए, प्रोग्राम बनाने के लिए यूज की जाती है। सी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, कोबोल भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यह सभी हाई लेवल लैंग्वेज हैं। कोबोल का फुल फॉर्म होता है common business oriented language, common business oriented language COBOL का फुल फॉर्म होता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number A, James Gosling को आमतौर पर जावा प्रोग्रामिंग भाषा के संस्थापक या निर्माता के रूप में जाना जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंटर एक उपकरण है जिसका उपयोग ब्लैंक उत्पादन के लिए किया जाता है। प्रिंटर एक उपकरण है मतलब डिवाइस है जिसका उपयोग ब्लैंक उत्पादन के लिए किया जाता है। प्रिंटर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, प्रिंटर एक डिवाइस है जिसका उपयोग ब्लैंक जनरेट करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है hard copy, option number B है soft copy, option number C है copy on disc, option number D है कॉपी ऑन सीडी। तो प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है, आउटपुट डिवाइस जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है, हार्ड कॉपी आउटपुट। प्रिंटर एक ऐसी डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। प्रिंटर एक डिवाइस है जिसका उपयोग हार्ड कॉपी उत्पादन के लिए किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A hard copy. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्चुअल मेमोरी ब्लैंक है। वर्चुअल मेमोरी ब्लैंक है, हमसे क्वेश्चन पूछा गया है वर्चुअल मेमोरी ब्लैंक है, वर्चुअल मेमोरी क्या होती है। यदि आप हमारे प्रीवियस वीडियोस को देख रहे हैं तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा, क्योंकि हमने अपने प्रीवियस क्वेश्चन में भी इस टाइप का एक क्वेश्चन समझा है कि वर्चुअल मेमोरी क्या होती है। ऑप्शन नंबर ए क्या है, large optical device memory. Option number B क्या है, सेकेंडरी मेमोरी का उपयोग इस तरह किया जा सकता है जैसे कि वह मुख्य मतलब प्राइमरी मेमोरी का हिस्सा हो। यही हमारा आंसर है, यही हमारा आंसर है। जो वर्चुअल मेमोरी है वह सेकेंडरी मेमोरी को इस प्रकार उपयोग करने देती है जैसे कि वह प्राइमरी मेमोरी हो, मतलब वर्चुअल मेमोरी के द्वारा सेकेंडरी मेमोरी का उपयोग प्राइमरी मेमोरी के रूप में किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, virtual memory secondary memory का उपयोग इस तरह किया जा सकता है जैसे कि वह मुख्य मेमोरी का एक हिस्सा हो, मतलब वर्चुअल मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी को प्राइमरी मेमोरी के रूप में यूज करने की सुविधा प्रदान करती है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक एएलयू में मुख्य रजिस्टर है और इसमें एएलयू में किए जाने वाले ऑपरेशन के ऑपरेंड में से एक होता है। ब्लैंक एएलयू में मुख्य रजिस्टर है और इसमें एएलयू में किए जाने वाले ऑपरेशन के ऑपरेंड में से एक होता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, ब्लैंक एएलयू में मुख्य रजिस्टर है। रजिस्टर क्या है? रजिस्टर एक प्राइमरी मेमोरी है जो कि सीपीयू मतलब प्रोसेसर के अंदर होती है, जो कंप्यूटर में सबसे छोटी और सबसे फास्ट मेमोरी है। रजिस्टर एक प्राइमरी मेमोरी है जो कि सीपीयू मतलब प्रोसेसर के अंदर होती है, कंप्यूटर के अंदर सबसे छोटी सबसे फास्ट मेमोरी होती है रजिस्टर। आगे क्वेश्चन क्या है, और इसमें एएलयू में किए जाने वाले ऑपरेशन के ऑपरेंड में से एक होता है। एएलयू क्या है? एएलयू सीपीयू का एक कंपोनेंट होता है सीपीयू का। सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसे हम प्रोसेसर भी कहते हैं। इसमें तीन कंपोनेंट होते हैं मुख्य रूप से, एएलयू, सीयू और मेमोरी। एएलयू मतलब arithmetic logic unit, arithmetic logic unit, CU मतलब कंट्रोल यूनिट और मेमोरी मतलब है यहां पर रजिस्टर। जो सीपीयू होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसे हम प्रोसेसर भी कहते हैं, इसके तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, एएलयू, सीयू और मेमोरी। एएलयू मतलब अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सीयू मतलब कंट्रोल यूनिट और मेमोरी मतलब रजिस्टर। हमसे पूछा गया है ब्लैंक एएलयू में मुख्य रजिस्टर है और इसमें एएलयू में किए जाने वाले ऑपरेशन के ऑपरेंड में से एक होता है, वह कहलाता है एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर एक्यूमुलेटर एक रजिस्टर का टाइप है जो कि करंट टाइम पर होने वाले अर्थमेटिक ऑपरेशन के डेटा को स्टोर करता है। एक्यूमुलेटर इस क्वेश्चन का आंसर होगा। एक्यूमुलेटर रजिस्टर का एक टाइप होता है। आपको दो क्वेश्चन और तैयार करने हैं। रोम का full form read only memory होता है, रैम का full form random access memory होता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एक्यूमुलेटर। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस क्या होती हैं? इनपुट डिवाइस कुछ हार्डवेयर डिवाइस होती हैं जिनके द्वारा डेटा को कंप्यूटर में भेजा जाता है, इनपुट किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? स्पीकर। स्पीकर तो एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें ऑडियो डेटा आउटपुट में प्रदान करती है। वर्ड तो यहां पर शब्द हो गया। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है, यही हमारा आंसर होगा। स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है जिसके द्वारा हम किसी डॉक्यूमेंट को, किसी इमेज को स्कैन करके कंप्यूटर सिस्टम में इनपुट कर सकते हैं। स्कैनर हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में कन्वर्ट करता है। स्कैनर एक ऐसी इनपुट डिवाइस है जिसके द्वारा हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में बदल दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी स्कैनर। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक विंडोज 7, विंडो 8 या विंडोज 10 में एक फीचर होता है जो उपयोगकर्ता को डेस्कटॉप पर तेजी से वापस आने में सक्षम बनाता है।
Blank Windows 7, Windows 8 या विंडोज 10 में एक फीचर होता है जो उपयोगकर्ता को डेस्कटॉप पर तेजी से वापस आने में सक्षम बनाता है। यह क्वेश्चन विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम से पूछा गया है। विंडोज से, विंडोज क्या है? विंडोज एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का टाइप है जिसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया है। विंडोज एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जिसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया है और यह operating system graphical user interface पर वर्क करता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर वर्क करता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है विंडोज 7, विंडोज 8 या विंडोज 10 में एक ऐसा फीचर होता है जो यूजर को डेस्कटॉप पर फास्ट स्पीड में वापस आने में सक्षम बनाता है, वह होता है एरोपीक। एरोपीक नाम का फीचर होता है जिस पर क्लिक करके हम डायरेक्ट डेस्कटॉप पर आ सकते हैं। यदि हमारे कंप्यूटर पर कोई भी विंडो ओपन है, कोई फाइल फोल्डर ओपन है और हमें डायरेक्ट डेस्कटॉप पर जाना है तो हम एरो पीक का यूज कर सकते हैं। एरो पीक हमें टास्क बार में प्रोवाइड किया जाता है। टास्क बार में एरो पीक के द्वारा हम डायरेक्ट डेस्कटॉप पर आ सकते हैं। एरो पीक हमें टास्क बार पर शो होता है जो कि राइट साइड में शो होता है। राइट साइड में टास्क बार के राइट साइड में बिल्कुल लास्ट में हमें एरो पीक शो होता है जिस पर क्लिक करके हम डायरेक्ट डेस्कटॉप पर आ सकते हैं। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number A arrow peek. Next question है, वह रोम प्रकार चुने जिसमें डेटा मिटाने के लिए विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है। वह रोम प्रकार चुने जिसमें डेटा मिटाने के लिए विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है। यह क्वेश्चन रोम से संबंधित है। हमें रोम के चार टाइप दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है वह रोम प्रकार चुने जिसमें डेटा मिटाने के लिए विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है, मतलब इलेक्ट्रिक सर्किट या इलेक्ट्रिक फील्ड का यूज किया जाता है। रोम क्या है? रोम रोम हमारे कंप्यूटर की एक प्राइमरी मेमोरी होती है जिसका फुल फॉर्म होता है read only memory. Read only memory. ROM एक प्राइमरी मेमोरी है जिसका फुल फॉर्म होता है read only memory. ROM motherboard में इनबिल्ट होती है, मदरबोर्ड में इनबिल्ट होती है। रोम मदरबोर्ड के अंदर फिट होती है, इनबिल्ट होती है। रोम में बायोस प्रोग्राम स्टोर होता है। बायोस, बायोस मतलब basic input output system. ROM में बायोस प्रोग्राम स्टोर होता है। रोम एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है। नॉन वोलेटाइल मतलब स्थायी मेमोरी होती है, स्थायी। रैम होती है वोलेटाइल मतलब कि अस्थाई, जबकि रोम होती है नॉन वोलेटाइल मतलब कि स्थायी मेमोरी होती है। रोम में डेटा को परमानेंट स्टोर किया जाता है। हमें यहाँ पर रोम के चार टाइप दिए गए हैं और हमें बताना है इनमें से कौन सी ऐसी रोम है जिसमें डेटा को हटाने के लिए, मिटाने के लिए विद्युत फील्ड का, विद्युत क्षेत्र का यूज किया जाता है। पहला ऑप्शन क्या है? एम रोम। एम रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? Mask read only memory, masked read only memory. M ROM मतलब मास्क्ड रीड ओनली मेमोरी। यह एक ऐसी रोम होती है जिसको बनाते समय कंपनी इसमें डेटा को स्टोर कर देती है, प्रोग्राम को स्टोर कर देती है, जिसे कभी चेंज नहीं किया जा सकता है। एम रोम मतलब मास्क्ड रोम होती है जिसमें इस रोम को बनाते समय कंपनी के द्वारा डेटा स्टोर कर दिया जाता है जिसे चेंज नहीं किया जा सकता है। तो यह तो हमारा आंसर नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या है? पी रोम। पी रोम मतलब programmable read only memory. Programmable read only memory यह एक ऐसी रोम होती है जो कि ब्लैंक होती है, ब्लैंक मतलब कि खाली होती है। इसमें यूजर एक बार अपने प्रोग्राम को स्टोर कर सकता है और बार-बार उस डेटा को रीड कर सकता है, मतलब यूज कर सकता है। पी रोम मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, जिसमें यूजर एक बार अपने प्रोग्राम को स्टोर कर सकता है और उसे बार-बार रीड कर सकता है। इसमें डेटा को हम केवल एक बार स्टोर कर सकते हैं, दोबारा डेटा को चेंज नहीं कर सकते हैं। तीसरी रोम है ईपी रोम। ईपी रोम मतलब erasable programmable read only memory. Erasable programmable read only memory यह एक ऐसी रोम होती है जिसमें पुराने डेटा को हटाकर नया डेटा स्टोर किया जा सकता है और इस रोम में अल्ट्रा वायलेट रेस का यूज किया जाता है। अल्ट्रा वायलेट रेस की सहायता से पुराने डेटा को हटाकर नया डेटा स्टोर किया जा सकता है। और लास्ट रोम है ईईपी रोम। ईईपी रोम मतलब electrically erasable programmable read only memory. Electrically erasable programmable read only memory, इसका नाम ही है इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, मतलब यही हमारा आंसर होगा। ऐसी रोम जिसमें पुराने डेटा को हटाकर नए डेटा को स्टोर करने के लिए इलेक्ट्रिक सर्किट का यूज किया जाता है, वह कहलाती है EEP ROM, electrically erasable programmable read only memory. तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number D, EEP ROM. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम की सेवाओं तक पहुंचने के लिए इंटरफेस ब्लैंक द्वारा प्रदान किया जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की सेवाओं तक पहुंचने के लिए इंटरफेस ब्लैंक द्वारा प्रदान किया जाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि ऑपरेटिंग सिस्टम की जो सर्विसेज होती हैं, सेवाएं होती हैं, उन तक पहुंचने के लिए इंटरफेस किसके द्वारा प्रदान किया जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कि हमारे कंप्यूटर का मेन सॉफ्टवेयर होता है। बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के हमारा कंप्यूटर सिस्टम बूट नहीं हो सकता है, मतलब ऑन नहीं हो सकता है। हमसे पूछा गया है ऑपरेटिंग सिस्टम की सेवाओं तक पहुंचने के लिए इंटरफेस किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? वह होता है system calls. System calls operating system की जो भी सर्विसेज होती हैं उनको यूज करने के लिए सिस्टम कॉल का यूज किया जाता है। सिस्टम कॉल, सिस्टम कॉल कुछ फंक्शन होते हैं जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम की सर्विस यूजर को प्रोवाइड करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा Option number B, system call. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स में किस कमांड का प्रयोग किसी फाइल में यूजर लॉगिन सेशन को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है? लाइनक्स में किस कमांड का प्रयोग किसी फाइल में यूजर लॉगिन सेशन को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है? यह क्वेश्चन लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम से पूछा गया है, लाइनक्स से। यहां पर आपको एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। लाइनक्स क्या है? लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का टाइप है, लाइनक्स एक फ्री सॉफ्टवेयर है, लाइनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। लाइनक्स को लीनस टोरवाल्ड्स के द्वारा, लीनस टोरवाल्ड्स के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था। लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, लाइनक्स एक फ्री सॉफ्टवेयर है, लाइनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। लाइनक्स को लीनस टोरवाल्ड्स के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था। हमसे पूछा गया है लाइनक्स में किस कमांड का प्रयोग किसी फाइल में यूजर लॉगिन सेशन को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। यूजर लॉगिन सेशन मतलब जब यूजर कंप्यूटर सिस्टम पर वर्क करता है तो लाइनक्स में पहले यूजर को लॉगिन करना होता है अकाउंट में। यूजर के लॉगिन करने से लेकर लॉग आउट करने तक का समय कहलाता है सेशन। सेशन क्या है? लॉगिन करने से लेकर लॉग आउट करने तक का समय कहलाता है सेशन। उस सेशन को रिकॉर्ड करने के लिए स्क्रिप्ट कमांड का यूज किया जाता है। स्क्रिप्ट कमांड का, स्क्रिप्ट कमांड किसी यूजर के लॉगिन सेशन को फाइल में रिकॉर्ड करती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number C, script command. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में इफ एरर किस श्रेणी के फंक्शन से संबंधित है? एमएस एक्सेल में इफ एरर किस श्रेणी के फंक्शन से संबंधित है? एमएस एक्सेल से क्वेश्चन पूछा गया है कि एमएस एक्सेल का जो इफ एरर फंक्शन है वह किस कैटेगरी का फंक्शन है, किस कैटेगरी का? एमएस एक्सेल एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर होता है, स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जो कि डेटा को रो और कॉलम में अरेंज करने की सुविधा प्रदान करता है। एमएस एक्सेल में डेटा पर कैलकुलेशन करने के लिए और कंडीशन को चेक करने के लिए कई प्रकार के फंक्शन यूज किए जाते हैं। उसी में से एक फंक्शन है if error. If error function हमसे पूछा गया है किस कैटेगरी का है। इफ एरर, यहां पर इफ वर्ड आ रहा है, इफ मतलब यदि, इफ मतलब होता है यदि, और यदि मतलब कि कंडीशन चेक करना है तो वह होगा लॉजिकल फंक्शन। ऐसा फंक्शन जो एक कंडीशन को चेक करता है और आउटपुट को ट्रू या फॉल्स में देता है वह कहलाता है लॉजिकल फंक्शन। तो इफ एरर एक लॉजिकल फंक्शन है, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D. MS Excel में इफ एरर लॉजिकल कैटेगरी का फंक्शन होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ई कॉमर्स का एक उदाहरण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा ई कॉमर्स का एक उदाहरण नहीं है? हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा एक ऑप्शन ई कॉमर्स का उदाहरण नहीं है। ई कॉमर्स मतलब, ई कॉमर्स का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। ई कॉमर्स मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। इंटरनेट के माध्यम से वस्तुओं या सेवाओं को खरीदना और बेचना क्या कहलाता है? ई कॉमर्स कहलाता है। इंटरनेट के माध्यम से, टेक्नोलॉजी के माध्यम से वस्तुओं और सेवाओं को खरीदना और बेचना ई कॉमर्स कहलाता है। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा ई कॉमर्स का एक उदाहरण नहीं है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? आपके मित्र को कोई ईमेल भेजना। ऑप्शन नंबर बी, इंटरनेट पर किसी सरकारी कर्मचारी द्वारा होटल का कोई कमरा आरक्षित करना, मतलब इंटरनेट पर किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय द्वारा होटल का कोई रूम रिजर्वेशन करना, यह तो ई कॉमर्स है। आप ई कॉमर्स के द्वारा ऑनलाइन होटल बुकिंग कर सकते हो, ई कॉमर्स का टाइप है। ऑप्शन नंबर सी क्या है? इंटरनेट के जरिए किसी व्यक्ति द्वारा अपने बिजली बिल का भुगतान करना, यह भी ई कॉमर्स का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर डी क्या है? इंटरनेट पर किसी व्यक्ति द्वारा पुस्तक खरीदना, मतलब ऑनलाइन बुक खरीदना भी ई कॉमर्स है। लेकिन आपके मित्र को कोई ईमेल भेजना ई कॉमर्स का टाइप नहीं है, ई कॉमर्स का उदाहरण नहीं है। आपने अपने किसी फ्रेंड को ईमेल भेजना वह ई कॉमर्स का उदाहरण नहीं है, जबकि ऑनलाइन होटल बुकिंग करना, बिजली का बिल भरना या बुक परचेज करना, यह सभी ई कॉमर्स के उदाहरण हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी डॉक्यूमेंट को आपके गूगल ड्राइव खाते से आपके फ्लैश ड्राइव में कॉपी करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? किसी डॉक्यूमेंट को आपके गूगल ड्राइव अकाउंट से आपके फ्लैश ड्राइव में, फ्लैश ड्राइव बोला जाता है पेन ड्राइव को, फ्लैश ड्राइव मतलब पेन ड्राइव में कॉपी करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? यदि कोई फाइल आपके गूगल ड्राइव अकाउंट में स्टोर है पहले से और उसी फाइल को आप पेन ड्राइव में कॉपी करना चाहते हो तो आपको कौन सी प्रोसेस का यूज करना होगा? गूगल ड्राइव क्या है? गूगल ड्राइव गूगल कंपनी के द्वारा बनाया गया एक क्लाउड प्लेटफॉर्म है जहां पर हम ऑनलाइन डेटा को स्टोर कर सकते हैं। गूगल ड्राइव एक क्लाउड है जिसमें हम ऑनलाइन डेटा को स्टोर कर सकते हैं। गूगल ड्राइव में फ्री ऑफ कॉस्ट 15 जीबी तक डेटा को स्टोर किया जा सकता है। हम जीमेल आईडी में लॉगिन करने के बाद गूगल ड्राइव को एक्सेस कर सकते हैं। गूगल ड्राइव एक सर्वर का वर्क करती है, सर्वर का। गूगल ड्राइव हो गई एक सर्वर जहां पर आप डेटा को स्टोर कर सकते हो और आपका कंप्यूटर, आपका मोबाइल हो जाएगा यहां पर क्लाइंट।
यदि आप क्लाइंट कंप्यूटर की किसी फाइल को सर्वर पर भेजोगे तो उसके लिए यूज होती है अपलोडिंग प्रोसेस, और यदि सर्वर की कोई फाइल आपके कंप्यूटर या मोबाइल पर आती है तो उसे कहा जाता है डाउनलोडिंग प्रोसेस। मतलब गूगल ड्राइव से आपके फ्लैश ड्राइव में, फ्लैश ड्राइव मतलब पेन ड्राइव में, आपके कंप्यूटर पर, आपके मोबाइल पर कोई फाइल आएगी तो उसे क्या कहा जाएगा? डाउनलोड करना। और आपके कंप्यूटर से फाइल सर्वर पर जाती तो उसे क्या कहा जाता? अपलोड करना। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डाउनलोड। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपयोगकर्ताओं को इंटरनेट एक्सेस प्रदान करता है? निम्न में से कौन सा उपयोगकर्ताओं को मतलब यूजर्स को इंटरनेट एक्सेस प्रदान करता है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शन में से कौन यूजर्स को इंटरनेट का एक्सेस प्रदान करता है। यदि हमें इंटरनेट का यूज करना है तो पहले हमें इंटरनेट कनेक्शन लेना होता है। इंटरनेट कनेक्शन देता है आईएसपी। आईएसपी, आईएसपी मतलब internet service provider. Internet service provider कुछ कंपनियां होती हैं जो कि यूजर को इंटरनेट की सर्विस उपलब्ध कराती हैं। आप जिस कंपनी की अभी सिम यूज कर रहे हैं और इंटरनेट चला रहे हैं वह कंपनी आपकी आईएसपी कहलाएगी। आईएसपी मतलब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो कि यूजर को इंटरनेट की सर्विस उपलब्ध कराता है। आपको तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। टीसीपी का full form transmission control protocol, TCP का full form transmission control protocol, FTP का full form file transfer protocol, HTTP का full form hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, ISP, internet service provider. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असेंबली भाषा एक ब्लैंक प्रोग्रामिंग भाषा है। असेंबली लैंग्वेज एक ब्लैंक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। हमसे पूछा गया है जो असेंबली लैंग्वेज है वह एक ब्लैंक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ऑप्शन नंबर ए है high level language, option number B है low level language, option number C है medium level language, option number D है मशीन लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज क्या है? असेंबली लैंग्वेज एक लो लेवल लैंग्वेज है, लो लेवल लैंग्वेज जो कि सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। सेकंड जनरेशन की असेंबली लैंग्वेज एक लो लेवल लैंग्वेज का टाइप है जो कि सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज है। असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए असेंबलर का यूज किया जाता है। असेंबलर असेंबली लैंग्वेज के प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में बदलता है। असेंबलर एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, लैंग्वेज प्रोसेसर है जो कि असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में बदलता है। असेंबली लैंग्वेज में नेमोनिक कोड यूज किए जाते हैं। नेमोनिक कोड, यहाँ पर एम साइलेंट होता है। नेमोनिक कोड यूज होते हैं असेंबली लैंग्वेज में, जो कि किसी वर्ड का शॉर्ट फॉर्म होते हैं। जैसे एडिशन को एड लिख सकते हैं, सब्ट्रैक्शन को सब लिख सकते हैं। इस प्रकार के शॉर्ट फॉर्म यूज किए जाते हैं असेंबली लैंग्वेज में, जो कि एक लो लेवल लैंग्वेज है, सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज है। इस लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में बदलने के लिए असेंबलर का यूज किया जाता है और असेंबली लैंग्वेज में नेमोनिक कोड यूज किए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, असेंबली भाषा एक लो लेवल प्रोग्रामिंग भाषा है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी सेट का पूर्ण रूप क्या है? वी सेट का पूर्ण रूप क्या है? हमें एक शॉर्ट फॉर्म दिया गया है वी सेट, जिसका हमें फुल फॉर्म बताना है। वी सेट का फुल फॉर्म होता है very small aperture terminal, very small aperture terminal, very small aperture terminal V SAT का फुल फॉर्म होता है, जो कि एक इंटरनेट कनेक्शन का टाइप है। इंटरनेट कनेक्टिविटी उपलब्ध कराता है और वी सेट कनेक्शन में डायरेक्ट सैटेलाइट से इंटरनेट कनेक्शन का यूज किया जाता है। वी सेट सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट कनेक्टिविटी उपलब्ध कराता है। वी सेट का फुल फॉर्म होता है वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वी सेट का full form very small aperture terminal होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आबरा का डाबरा पर लागू होने वाला टॉगल केस है। आबरा का डाबरा पर लागू होने वाला टॉगल केस है। यह थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, आपको ध्यान से समझना है तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। हमें एक वर्ड दिया गया है आबरा का डाबरा, और यदि हम इस पर टॉगल केस अप्लाई करेंगे तो हमें क्या रिजल्ट मिलेगा। यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड से, एमएस वर्ड में हमने कई क्वेश्चन चेंज केस टॉपिक से संबंधित समझे हैं। चेंज केस, यह क्वेश्चन भी चेंज केस टॉपिक से संबंधित है। एमएस वर्ड में एक ऑप्शन होता है चेंज केस। चेंज केस करता क्या है? चेंज केस एमएस वर्ड में टाइप होने वाले टेक्स्ट को स्मॉल लेटर में, कैपिटल लेटर में या कैपिटल और स्मॉल दोनों लेटर में शो करने की सुविधा प्रदान करता है। हम एमएस वर्ड में जो टेक्स्ट टाइप करते हैं उसको कैपिटल लेटर में शो करने के लिए, स्मॉल लेटर में शो करने के लिए या स्मॉल और कैपिटल दोनों लेटर में शो करने के लिए चेंज केस का यूज किया जाता है। एमएस वर्ड में जो चेंज केस ऑप्शन है वह होम टैब में प्राप्त होता है, फॉन्ट ग्रुप में प्राप्त होता है। एमएस वर्ड में टोटल पांच प्रकार के केस होते हैं। चेंज केस की शॉर्टकट की होती है shift plus F three. Shift plus F three change case की शॉर्टकट की है और शॉर्टकट की से केवल तीन प्रकार के केस यूज किए जा सकते हैं। तीन प्रकार के होते टोटल पांच केस हैं, लेकिन शॉर्टकट की से केवल तीन केस यूज होते हैं। एमएस वर्ड का डिफॉल्ट केस होता है Sentence case. एमएस वर्ड का डिफॉल्ट केस कौन सा होता है? सेंटेंस केस। हमसे पूछा गया है आबरा का डाबरा पर लागू होने वाला टॉगल केस क्या है? टॉगल केस करता क्या है? Toggle case, toggle case case को रिवर्स कर देता है। रिवर्स मतलब जितने अक्षर स्मॉल में लिखे होंगे उनको कैपिटल में बदल देगा और जितने कैपिटल में लिखे होंगे उनको स्मॉल में बदल देगा। टॉगल केस करता क्या है? टॉगल केस केस को रिवर्स कर देता है, मतलब जितने अक्षर स्मॉल में लिखे होते हैं उनको कैपिटल में बदल देता है और जितने कैपिटल में लिखे होते हैं उनको स्मॉल में बदल देता है। यह काम होता है टॉगल केस का। अब हमें यहां पर दिया गया है आबरा का डाबरा, इसमें कुछ अक्षर छोटे हैं कुछ अक्षर बड़े हैं। इस पर जब हम टॉगल केस लागू करेंगे तो जितने छोटे अक्षर हैं वह कैपिटल हो जाएंगे और जितने कैपिटल हैं वह छोटे हो जाएंगे। इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका रिजल्ट क्या आएगा? ए स्मॉल है तो कैपिटल में बदल जाएगा, बी कैपिटल है तो स्मॉल में बदल जाएगा, आर स्मॉल है तो कैपिटल में बदल जाएगा, ए स्मॉल है तो कैपिटल में बदल जाएगा, सी कैपिटल है तो स्मॉल में बदल जाएगा, ए यहां पर स्मॉल है तो कैपिटल में बदलेगा, डी कैपिटल है तो स्मॉल में बदल जाएगा, ए स्मॉल है तो कैपिटल में बदल जाएगा, बी भी स्मॉल है तो कैपिटल में बदलेगा, आर स्मॉल है कैपिटल में बदल जाएगा, ए स्मॉल है तो कैपिटल में बदल जाएगा। यह हमारा आंसर होगा। अब चारों ऑप्शन में जहां पर भी यह हमें दिखेगा वो हमारा आंसर है। आंसर होगा हमारा option number D. Toggle case को समझिए, टॉगल केस क्या करता है? टॉगल केस छोटे अक्षरों को बड़े अक्षरों में बदल देता है, बड़े अक्षरों को छोटे अक्षरों में बदल देता है। टॉगल केस केस को रिवर्स करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, जो हमें वर्ड दिया गया था आबरा का डाबरा, जब हम इस पर टॉगल केस लागू करेंगे तो जितने छोटे अक्षर थे वो कैपिटल में बदल जाएंगे, जितने कैपिटल अक्षर थे वो छोटे अक्षरों में बदल जाएंगे। चेंज केस को हम एमएस वर्ड में प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है जिसमें हमने कुछ सैंपल टेक्स्ट टाइप किया है। आप देख सकते हैं यहां पर बाय डिफॉल्ट पूरे सेंटेंस में पूरे सेंटेंस में पहला अक्षर बस बड़ा होगा, बाकी सभी अक्षर छोटे होंगे, क्योंकि एमएस वर्ड का डिफॉल्ट केस होता है सेंटेंस केस। एमएस वर्ड के होम टैब में फॉन्ट ग्रुप होता है, फॉन्ट ग्रुप में एक ऑप्शन होता है चेंज केस, जहां पर हमें टोटल पांच प्रकार के केस मिलते हैं। एक होता है पहला सेंटेंस केस, जो कि डिफॉल्ट केस होता है, जो कि पूरे वाक्य में पहला अक्षर बड़ा कर देता है, बाकी सभी अक्षर को छोटा कर देता है। दूसरा होता है लोअर केस। लोअर केस क्या करता है? लोअर केस हमारे पूरे टेक्स्ट को स्मॉल लेटर में बदल देता है। एक होता है अपर केस। अपर केस क्या करेगा? पूरे टेक्स्ट को कैपिटल लेटर में बदल देता है। एक होता है capitalise each word. Capitalise each word मतलब हर शब्द के पहले अक्षर को बड़ा कर दिया जाता है। और लास्ट होता है टॉगल केस। टॉगल केस क्या करेगा? जितने अक्षर स्मॉल में होंगे उनको कैपिटल में बदल देगा और जितने कैपिटल में होंगे उनको स्मॉल में बदल देगा। यह होता है चेंज केस। इसकी शॉर्टकट की होती है शिफ्ट प्लस एफ थ्री, जिससे केवल तीन प्रकार के केस यूज होते हैं, तीन प्रकार के। तो हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आज की वीडियो में हमने Cpct Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिलते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।